Party balloons, neon sign और कुछ लाइट बल्ब्स में क्या कॉमन है? ये सभी नोबल गैस से फिल्ड हैं। इस वीडियो में हम noble gases, उनकी प्रॉपर्टीज़ और यूजेस के बारे में पढ़ेंगे। noble gases group 18 के एलिमेंट्स हैं। Helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. In elements को इनके वैलेंस शेल्स फुली फिल्ड होने के कारण जाना जाता है। हीलियम में दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, वहीं बाकी noble gases में एट वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। सभी noble gases के शेल्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन से फिल्ड होते हैं। यही रीज़न इन्हें एक बहुत स्टेबल एलिमेंट बनाता है। ये इतने स्टेबल हैं कि केमिस्ट को लगता था ये किसी भी एलिमेंट से रिएक्ट नहीं करते, इसलिए इन्हें इनर्ट या अनरिएक्टिव गैसेस भी कहा जाता था। हालांकि हम आज जानते हैं कि कुछ noble gases रिएक्ट करके कंपाउंड का फॉर्मेशन कर सकती हैं, इसलिए इन्हें अब noble gases के नाम से जानते हैं। सारी noble gases कलरलेस और मोनोएटॉमिक होती हैं। मोनोएटॉमिक मतलब सिंगल एटम के फॉर्म में एग्जिस्ट करना। ग्रुप में डाउनवर्ड मूव करते ही इनकी एक शेल के साथ एटॉमिक रेडियाई इंक्रीज होती जाती है, तो जितने नीचे जाते हैं उतना बड़ा एटम मिलता है। एटम का साइज़ इसके बॉइलिंग पॉइंट को भी अफेक्ट करता है। ये बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है क्योंकि लार्जर एटम्स जिनमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ज़्यादा होगा और स्मॉलर एटम्स जिनमें कम इलेक्ट्रॉन्स होंगे इनके बीच में फोर्स भी कम होगा। साथ ही साथ noble gases की डेंसिटी ग्रुप में डाउनवर्ड जाते ही इंक्रीज़ होती जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि लार्जर एटम्स ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे कंपेयर टू स्मॉलर एटम्स। अब क्योंकि गैसेस बहुत स्टेबल हैं और अनरिएक्टिव भी, तो इनका use practical real life applications में बहुत बढ़ जाता है। जैसे कि हीलियम को पार्टी बलून्स में फिल करके यूज़ किया जाता है। अब क्योंकि इसकी डेंसिटी एयर से कम होती है तो ये एयर में फ्लोट करते हुए ऊपर जाते हैं और इसी प्रॉपर्टी की वजह से हीलियम को एयरशिप्स में फिल करके यूज़ किया जाता है। क्रिप्टॉन और ज़ेनॉन को एक टाइप के लेज़र में यूज़ किया जाता है। इनका use flat panel display manufacturing में भी किया जाता है। ईयर 1990 से रोड सेफ्टी को देखते हुए ज़ेनॉन को कार हेडलाइट्स में यूज़ किया जाता है, क्योंकि ज़ेनॉन लैंप्स बहुत ब्राइट लाइट प्रोड्यूस करते हैं, जिससे नाइट में कॉन्ट्रास्ट और कलर विजन क्लियर मिलता है।
अब क्योंकि इनर्ट गैस हैं तो जब नियॉन से इलेक्ट्रिकल करंट पास करेंगे तो ये ब्राइट ऑरेंज लाइट को इमर्ज करता है। लाइट बल्ब्स आर्गन गैस से फिल्ड होते हैं और इनके अनरिएक्टिव नेचर से ये टंगस्टन से भी रिएक्ट नहीं करते। noble gases मेडिसिन में भी यूज़ होती है। जेनॉन एक इफ़ेक्टिव नेचुरल एनेस्थेटिक है। ये पेशेंट्स के ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में डॉक्टर्स की हेल्प करता है। ये ऑपरेशंस के दौरान उनके हार्ट रेट को भी मेंटेन करने में हेल्प करता है। हालांकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। रेडॉन की बात करें तो ये रेडियो एक्टिव है। इस कैरेक्टर को रेडियोथेरेपी में यूज़ किया जाता है, जो कि कैंसर को क्योर करने में यूज़ होती है। ये सभी noble gases के ट्रेडिशनल यूजेस हैं, मगर इसके अलावा भी इसके बहुत यूजेस हैं, जैसे कि क्रिप्टॉन को डबल ग्लेजिंग में एक फिलर की तरह यूज़ करते हैं। इसे दो ग्लास पैनल के बीच में सेट कर देते हैं, जिससे ये बेहतर थर्मल इंसुलेशन ऑफर करते हैं। मतलब इनकी थर्मल कंडक्टिविटी एयर के कंपैरिजन में लोअर होती है। स्पेस इंडस्ट्रीज़ में जेनॉन को एक प्रोपेलेंट के फॉर्म में यूज़ करते हैं। ये प्रोपेलेंट सैटेलाइट को उसके ऑर्बिटल पाथ को मेंटेन करने में हेल्प करता है। इसका मास सैटेलाइट के मूवमेंट को मेंटेन करने में यूज़फुल होता है। तो अब आप जान चुके हैं बेसिक्स ऑफ noble gases. ये हैं group 18 elements, जिन्हें ग्रुप 0 एलिमेंट्स भी कहते हैं। स्टेबिलिटी इनका मेन कैरेक्टर है, जिससे इन्हें बहुत सारी प्रैक्टिकल रियल लाइफ एप्लीकेशंस में यूज़ किया जाता है।